आप जानते हैं कि गणित की एक शाखा है ज्यामिति। इसमें हम विभिन्न आकृतियों एवं उनके गुणों के बारे में अध्ययन करते हैं। अब तक आप जिन आकृतियों के बारे में पढ़ चुके हैं, वे हैं रेखाएँ, त्रिभुज, चतुर्भुज एवं वृत्त। ज्यामिति अध्ययन की एक अपनी ही विधि है। इसमें हम आकृति की परिभाषा करते हैं और फिर उसको आधार बनाकर उसके विभिन्न गुणों को तर्क द्वारा सिद्ध करते हैं और उसी पर आधारित समस्याएँ हल करते हैं, लेकिन इनमें हम बीजगणित का पूरा प्रयोग नहीं कर पाते हैं। जैसे ये दो रेखाएँ आपस में किस बिंदु पर प्रतिच्छेद करेंगी या कितनी दूरी पर करेंगी। इसी तरह यह रेखा या यह वृत्त दूसरे वृत्त को प्रतिच्छेद करेगी या नहीं, और अगर करेंगी तो बिंदुओं की स्थिति क्या होगी। इस प्रकार बहुत सी जानकारियाँ अधूरी रह जाती हैं। यही नहीं, हमारे दैनिक जीवन में भी हम बहुत सी आकृतियाँ देखते हैं। जैसे क्रिकेट में बल्ले से गेंद को उछालने पर गेंद कुछ इस प्रकार का वक्र पथ बनाती है। इसी तरह इस गेंद को टेबल से लुढ़काने पर हम देखते हैं कि ये कुछ इस प्रकार का वक्र पथ बनाती है। आप पढ़ चुके हैं कि पृथ्वी सूर्य के चारों तरफ एक निश्चित कक्ष में भ्रमण करती है, जिसकी आकृति कुछ इस प्रकार की होती है। इस तरह से ऐसी आकृतियों का अध्ययन संभव नहीं हो पाता है। अतः आवश्यकता हुई ज्यामिति अध्ययन में एक ऐसी विधि की जिसमें ज्यामिति के साथ बीजगणित मिलाया जा सके। ऐसी विधि की सबसे पहले संकल्पना की फ्रांस के एक गणितज्ञ रेने डिकार्टे ने सन 1637 के आसपास। इस विधि का आधार है तल में स्थित बिंदुओं की स्थितियों को संख्याओं द्वारा प्रदर्शित करना। हम जानते हैं कि सभी आकृतियां बिंदुओं का एक समूह है जो एक नियम अनुसार बनती है। इसी में हम चर एक्स वाई आदि लेकर के यदि उसी नियम अनुसार समीकरण बना सकें और फिर समस्या का हल कर सकें, तो इसका मतलब हमने किया ज्यामिति से बीजगणित में समस्या को बदलकर समस्या का हल किया और फिर उसे दोबारा से ज्यामिति में समझा। उदाहरण के लिए सीधे पथ में चलने वाले सभी वस्तु के समीकरण का रूप कुछ इस प्रकार होगा, दो एक्स घटा पाँच वाई बराबर नौ इसी प्रकार बल्ले से उछलकर गेंद के पथ का समीकरण का रूप कुछ इस प्रकार होगा, y वर्ग बराबर चार एक्स। इन समीकरणों पर विचार कर तथा इन्हें हल करके हम अनेक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। ज्यामिति अध्ययन की इस विधि को सबसे पहले संकल्पना की रेने डिकार्टिस ने, लेकिन आगे चल करके इसे विकसित किया फर्मेट ने। और इस विधि से हमने कठिन से कठिन एवं जटिल समस्याओं का हल करके हम चाँद तक पहुँचे। ज्यामिति अध्ययन की इस विधि को हम कहते हैं निर्देशांक ज्यामिति। इस विधि के द्वारा हम रॉकेट तथा उपग्रहों के कक्ष का निर्धारण भी कर सकते हैं। आइए देखें कि निर्देशांक ज्यामिति का आधार क्या है तथा इसके अध्ययन की विधि क्या है। संख्या रेखा से आप सभी परिचित हैं। इसमें हम एक सरल रेखा x डैश x लेते हैं तथा इसमें कोई भी बिंदु को मूल बिंदु O मानते हैं। इस मूल बिंदु के दाईं ओर प्रत्येक बिंदु एक धन वास्तविक संख्या प्रदर्शित करती है तथा बाईं ओर की प्रत्येक बिंदु एक ऋण वास्तविक संख्या प्रदर्शित करती है। जैसे दाईं ओर होगा एक, दो, तीन, चार इत्यादि तथा बाईं ओर की बिंदु प्रदर्शित करेगी संख्या घटा एक, घटा दो, घटा तीन, घटा चार इत्यादि। इस तरह से इस सरल रेखा के प्रत्येक बिंदु के साथ एक संख्या का संबंध स्थापित हो जाता है। अब हम ऐसी दो रेखाएँ एक दूसरे पर लंबवत होती हुई लेते हैं और दोनों का प्रतिच्छेदन बिंदु ही दोनों का मूल बिंदु लेते हैं। इस तरह से यह रेखा x dash O x x अक्ष रेखा कहलाती है तथा y dash O y y अक्ष रेखा कहलाती है और ये दोनों लंबवत रेखाएँ पूरे तल को चार भागों में बांटती है। प्रत्येक भाग को हम एक चतुर्थांश कहते हैं, जैसे ये पहला चतुर्थांश, ये दूसरा चतुर्थांश, यह तीसरा चतुर्थांश एवं ये चौथा चतुर्थांश। अब इस तल पर एक बिंदु लेते हैं P, और इससे हम x अक्ष पर लंब गिराते हैं तथा y अक्ष पर लंब गिराते हैं। ये x अक्ष पर M बिंदु पर मिलते हैं ये लंब और y अक्ष पर N बिंदु पर। बिंदु M x अक्ष पर संख्या चार प्रदर्शित करता है तथा बिंदु N y अक्ष पर संख्या दो दशमलव पाँच प्रदर्शित करता है। अर्थात इस बिंदु P के लिए हमें संख्याओं का एक जोड़ा प्राप्त हुआ जिसे हम एक निश्चित क्रम में लिखते हैं चार दो दशमलव पाँच। संख्या चार जो कि x अक्ष पर है, इसे हम भुज निर्देशांक कहते हैं तथा संख्या दो दशमलव पाँच जो कि y अक्ष पर है, इसे हम कोटि निर्देशांक कहते हैं। और यह क्रमित युग्म चार दो दशमलव पाँच दोनों मिलकर बिंदु P के निर्देशांक कहलाते हैं। इस तरह से हम देखते हैं कि तल के प्रत्येक बिंदु के लिए संख्याओं का एक जोड़ा है, जिसे हम उस बिंदु का निर्देशांक कहते हैं। अब एक बिंदु Q लेते हैं। आइए इसके निर्देशांक देखें। इस बिंदु से हम अक्ष गिराते हैं, लंब गिराते हैं x अक्ष पर तथा y अक्ष पर। आप देख सकते हैं बिंदु Q के निर्देशांक हुए दो दशमलव पाँच चार। इस तरह से आपने देखा कि निर्देशांक का क्रम बदल देने से ही बिंदु की स्थिति भी बदल जाती है। आइए इसी तल पर एक और बिंदु लेते हैं R, और इस बिंदु से हम x अक्ष पर तथा y अक्ष पर अगर लंब गिराते हैं तो हम देखते हैं कि संख्याओं का हमें एक जोड़ा प्राप्त होता है घटा तीन, यानी x अक्ष पर लंब गिराता है घटा तीन पर तथा y अक्ष पर लंब गिराता है घटा दो पर। इस तरह से बिंदु R के निर्देशांक हुए घटा तीन घटा दो।
इसी तरह से किसी अज्ञात बिंदु या चल बिंदु के लिए भी हम चर एक्स वाई क्रमित युग्म के रूप में लेकर के समीकरण बना सकते हैं एवं समस्या का हल कर सकते हैं। इस तरह से आपने देखा कि निर्देशांक ज्यामिति द्वारा हम कई आकृतियों के बारे में अध्ययन कर सकते हैं, लेकिन सबसे पहले आइए हम इसमें कुछ महत्वपूर्ण सूत्र सीखें। दो बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात कर सकते हैं। माना बिंदु ए के निर्देशांक हैं दो एक तथा बिंदु बी के निर्देशांक हैं दस सात। ए के निर्देशांक दो एक का अर्थ है ओ एल बराबर दो इकाई है तथा ए एल बराबर एक इकाई है। इसी तरह से बी एम बराबर सात इकाई है तथा ओ एम जो कि एक्स अक्ष पर है दस इकाई है। अब हम इसी से ए एन की लंबाई निकाल सकते हैं। ए एन जो कि ओ एम घटा ओ एल है बराबर दस इकाई घटा दो इकाई अर्थात आठ इकाई है। इसी तरह से बी एन जो कि बी एम घटा एन एम है या ए एल है, यह होगा सात इकाई घटा एक इकाई अर्थात छह इकाई। अब इस समकोण त्रिभुज ए एन बी में हमें पता है कि ए बी वर्ग बराबर ए एन वर्ग जमा बी एन वर्ग, अर्थात ए एन आठ का वर्ग जमा छः का वर्ग बराबर सौ। इस तरह से हमें प्राप्त हुआ ए बी बराबर दस इकाई। इस प्रकार आपने देखा कि दो बिंदु के दिए हुए निर्देशांक के द्वारा हम उनके बीच की दूरी ज्ञात कर सकते हैं।
आमतौर पर दो बिंदुओं के बीच की दूरी ज्ञात करने की हमें आवश्यकता कई बारी होती है, इसलिए आइए हम इसके लिए एक सूत्र प्राप्त करें। माना बिंदु A के निर्देशांक हैं x1 तथा y1 तथा बिंदु B के निर्देशांक हैं x2 y2। पहले की तरह फिर से हम A से तथा B से x अक्ष पर लंब गिराते हैं जो L तथा M पर मिलते हैं, तथा A से लंब गिराते हैं BM पर जो N पर मिलता है। पहले की तरह हम देखते हैं कि OL इसमें बराबर होगा x1 के तथा AL बराबर होगा y1 के, OM बराबर होगा OM x2 के बराबर होगा तथा BM y2 के बराबर होगा। अब समकोण त्रिभुज ANB में हम जानते हैं कि AB वर्ग AN वर्ग जमा BN वर्ग के बराबर है, अर्थात AB वर्ग बराबर AN वर्ग। अब AN बराबर है OM घटा OL, अर्थात x2 घटा x1 इसका वर्ग जमा BN, BN बराबर है BM घटा NM अर्थात y2 घटा y1 का वर्ग, अर्थात AB बराबर वर्गमूल x2 घटा x1 वर्ग जमा y2 घटा y1 का वर्ग। यह हमें सूत्र प्राप्त हुआ दो बिंदुओं के बीच की दूरी प्राप्त करने का, यदि उनके निर्देशांक दिए हुए हैं। लेकिन इस सूत्र के बारे में कुछ बातों का हमें ध्यान रखना है। पहली बात ये कि ये दोनों बिंदु कहीं भी हम ले सकते हैं, अर्थात किसी भी चतुर्थांश में इसे ले सकते हैं। दूसरी बात ये कि दोनों में से किसी भी बिंदु को आप A मान सकते हैं तथा दूसरे बिंदु को आप B मान सकते हैं। तीसरी बात ये कि दूरी हमेशा धन वास्तविक संख्या होती है, इसलिए करनी पर हम कोई चिन्ह नहीं लगाते हैं। चौथी बात हम देखते हैं कि यदि दोनों बिंदुओं में से एक बिंदु मूल बिंदु हो, जैसे इस चित्र में मूल बिंदु है एक तथा दूसरा बिंदु हम ले रहे हैं ए और जिसके निर्देशांक हैं एक्स, वाई, ऐसी स्थिति में दोनों के बीच की दूरी होगी ओ ए बराबर वर्गमूल x घटा शून्य वर्ग जमा y घटा शून्य वर्ग, अर्थात ओ ए बराबर वर्गमूल x वर्ग जमा y वर्ग। आइए इसी सूत्र पर आधारित हम कुछ समस्याओं का हल करते हैं। समस्या है, x अक्ष पर उस बिंदु को ज्ञात करो जो बिंदु 6 7 तथा बिंदु 4 घटा तीन से समान दूरी पर हो। अब यदि कोई बिंदु x अक्ष पर हो तो उसके निर्देशांक होंगे, मान लीजिए बिंदु P लेते हैं और उसके निर्देशांक लेते हैं A शून्य। जो दोनों बिंदु दिए हुए हैं हमारे पास वो हैं A, उसके निर्देशांक हैं छः सात तथा B बिंदु के निर्देशांक हैं चार घटा तीन। मान लेते हैं कि बिंदु P एक ऐसा बिंदु है जो x अक्ष पर है तथा A तथा B बिंदु से समान दूरी पर है। अब बिंदु P क्योंकि x अक्ष पर है इसलिए इसका कोटि निर्देशांक शून्य होगा तथा भुज निर्देशांक मान लेते हैं कि A है। अब क्योंकि ये बिंदु A तथा B से समान दूरी पर है इसलिए हम लिखते हैं AP बराबर BP, अर्थात AP होगा छः घटा A वर्ग जमा सात घटा शून्य वर्ग, इसका वर्गमूल बराबर वर्गमूल में चार घटा A का वर्ग जमा घटा तीन घटा शून्य का वर्ग। यह हुआ छत्तीस। इसे हम खोल लेते हैं, घटा बारह ए जमा ए वर्ग जमा उनचास बराबर सोलह घटा आठ ए जमा ए वर्ग जमा नौ।
अर्थात घटा बारह ए जमा पचासी बराबर घटा आठ ए जमा पच्चीस। इससे हमें प्राप्त हुआ घटा बारह ए जमा आठ ए, इन दोनों को एक तरफ कर लिया, बराबर पच्चीस घटा पचासी अर्थात घटा चार ए बराबर घटा साठ या ए बराबर पंद्रह। इस तरह से हम देखते हैं कि बिंदु P जिसके निर्देशांक होंगे पंद्रह शून्य, बिंदु A तथा बिंदु B से समान दूरी पर होगा। इस तरह से दूरी प्राप्त करने के सूत्र की उपयोगिता अभी आपने देखी। आइए हम एक और उपयोगी सूत्र प्राप्त करते हैं। इसमें हम दो बिंदु के बीच के रेखाखंड को निश्चित अनुपात में विभाजित करने वाले एक बिंदु का निर्देशांक प्राप्त करते हैं। मान लिया बिंदु A के निर्देशांक हैं x1 y1 तथा बिंदु B के निर्देशांक हैं x2 y2 और इनके बीच के रेखाखंड को बिंदु P एक निश्चित अनुपात L अनुपात M में विभाजित करता है और इसके निर्देशांक हमने प्राप्त करने हैं। मान लिया कि इसके निर्देशांक हैं x, y। बिंदु A से बिंदु P से तथा बिंदु B से हम x अक्ष पर लंब गिराते हैं जो L, M तथा N पर जाकर मिलते हैं। इसी तरह से बिंदु A से PM पर एक लंब गिराते हैं तथा बिंदु P से BN पर लंब गिराते हैं जो उसे Q पर मिलते हैं। इसलिए त्रिभुज ARP तथा त्रिभुज PQB समरूप त्रिभुज है। इनके गुणों का उपयोग करते हुए हम देखेंगे कि AR बटा PQ बराबर होगा AP बटा PB, AR बटा PQ बराबर AP बटा PB। अब AR है x घटा x1 तथा PQ है x2 घटा x बराबर AP बटा PB है L बटा M।
इसे गुणा कर हम देखते हैं mx घटा mx एक बराबर lx दो घटा lx अर्थात mx जमा lx बराबर lx दो जमा mx1 mx एक। दोनों में से हम x को बाहर लेते हैं, हमें प्राप्त होता है m जमा l, इसे हम l जमा m भी लिख सकते हैं। यह बराबर हुआ lx दो जमा mx एक अर्थात x बराबर lx दो जमा mx एक बटा l जमा m। इसी तरह से हम y के लिए लेते हैं PR बटा PQ बराबर AP बटा PB। PR है y घटा y एक y दो घटा y बराबर AP बटा PB है L बटा M। इसे हल करने पर हमें प्राप्त होता है my घटा my एक बराबर ly दो घटा ly। पहले की तरह इसे हल करने पर हम देखते हैं y गुणा L जमा m बराबर ly दो जमा my एक अर्थात y बराबर ly दो जमा my एक बटा L जमा m। इस तरह से हमें P के निर्देशांक प्राप्त हुए। P वह बिंदु जो AB रेखाखंड को L अनुपात M में विभाजित करता है। P के निर्देशांक हुए L x दो जमा m x एक बटा L जमा m। ये है भुज निर्देशांक तथा कोटि निर्देशांक हुआ L y दो जमा m y एक बटा L जमा m।
इसे याद करने का एक आसान तरीका है। यह रेखाखंड है ए बी। यदि यह बिंदु P इस रेखाखंड को L अनुपात M में विभाजित करता है तो P के निर्देशांक याद इस तरह से कर सकते हैं हम। L x दो जमा m x एक बटा L जमा m, ये हुआ भुज निर्देशांक। तथा कोटि निर्देशांक के लिए हम लिखेंगे एल वाई दो जमा एम वाई एक बटा एल जमा एम। यदि P रेखाखंड ए बी का मध्य बिंदु है तो L अनुपात M हुआ एक अनुपात एक, अर्थात इसके निर्देशांक ज्ञात करना बहुत ही आसान हो जाता है। P के निर्देशांक होंगे एक एक्स दो जमा एक एक्स एक बटा एक जमा एक, एक वाई दो जमा एक वाई एक बटा एक जमा एक, अर्थात P के निर्देशांक हम लिख सकते हैं एक्स एक जमा वाई एक्स दो बटा दो तथा वाई एक जमा वाई दो बटा दो। आइए इस सूत्र से संबंधित एक समस्या का हल करते हैं। सिद्ध करो कि त्रिभुज की मध्यिकाएं संगामी होती हैं। इस चित्र में त्रिभुज ABC दिया हुआ है। माना कि इसके शीर्ष ABC हैं जिसके कि निर्देशांक हैं x एक वाई एक, बी एक्स दो वाई दो तथा सी एक्स तीन वाई तीन। ए डी इसकी एक मध्यिका है, इसका मतलब D जो है मध्य बिंदु है रेखाखंड BC का, यानी D BC रेखाखंड को एक अनुपात एक में विभाजित करती है, इसलिए D के निर्देशांक हम निकाल सकते हैं। D के निर्देशांक होंगे x दो जमा एक्स तीन बटा दो तथा y दो जमा वाई तीन बटा दो। अब इस चित्र को एक बार फिर से देखिए आप। हम इस मध्यिका AD में एक बिंदु G लेते हैं जो कि इस मध्यिका को दो अनुपात एक में विभाजित करता है। तो G के निर्देशांक ज्ञात करते हैं इसी सूत्र द्वारा। G के निर्देशांक होंगे दो गुणा एक्स दो जमा एक्स तीन बटा दो जमा एक एक्स एक बटा दो जमा एक तथा ये हुआ भुज निर्देशांक जी के और कोटि निर्देशांक हुआ दो गुणा वाई दो जमा वाई तीन जमा एक वाई एक बटा दो यहाँ था, पूरे बटा दो जमा एक। इसे हल करने पर हमें जी के निर्देशांक प्राप्त होते हैं। X एक जमा एक्स दो जमा एक्स तीन बटा तीन तथा वाई एक जमा वाई दो जमा वाई तीन बटा तीन। यही क्रिया यदि हम बाकी दोनों मध्यिकाएँ BE तथा CF पर दोहराएँ तो हम देखेंगे कि बिंदु G तीनों मध्यिकाओं में उभयनिष्ठ है। इस तरह से तीनों मध्यिकाएँ संगामी हैं और तीनों को बिंदु G दो अनुपात एक में विभाजित करती है। तो आपने देखा कि निर्देशांक ज्यामिति किस प्रकार तथा कितनी उपयोगी है। इसमें हम विभिन्न आकृतियों के बारे में अध्ययन कर सकते हैं, जो कि हम आगे की कक्षाओं में करेंगे। आज हमने दो महत्वपूर्ण सूत्र सीखे। पहला ये कि दो दिए हुए बिंदुओं के अगर निर्देशांक दिए हुए हैं तो उनके बीच की दूरी इस प्रकार से हम ज्ञात कर सकते हैं, जिसका कि सूत्र है ए बी बराबर वर्गमूल एक्स दो घटा एक्स एक का वर्ग जमा वाई दो घटा वाई एक का वर्ग, जहां पर बिंदु ए के निर्देशांक दिए हुए हैं एक्स एक वाई एक तथा बिंदु बी के निर्देशांक दिए हुए हैं एक्स दो वाई दो। दूसरा सूत्र हमने देखा, एक बिंदु P जो दिए हुए दो बिंदुओं A तथा B को एक निश्चित अनुपात L M के में विभाजित करती है, उसके निर्देशांक होंगे एल एक्स दो जमा एम एक्स एक बटा एल जमा एम तथा एल वाई दो जमा एम वाई एक बटा एल जमा एम। अब आप भी अपने पुस्तक में इन सूत्रों पर आधारित प्रश्नों को हल करें। धन्यवाद।